हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Learning Need पर। और जैसा कि आपको पता है कि शाम की पाँच बजे की जो आपकी क्लास होती है, बेसिकली हम यहाँ पे कॉमन सब्जेक्ट उठा उठाते हैं। सब्जेक्ट्स हमने बिल्कुल भी चेंज नहीं किया है, टाइमिंग हमने बिल्कुल भी चेंज नहीं की है, क्योंकि टाइमिंग चेंज करने की वजह से नोटिफिकेशन का बहुत इशू हो सकता है। ऑलरेडी है, जिन लोगों को जाता है वो भी हो सकता है कि डिस्टर्ब हो जाए, और ये टाइमिंग I think perfect है। तो चलिए स्टार्ट करेंगे। आज हम यहाँ पे देखने वाले हैं पर्यावरण अध्ययन के कुछ प्रश्न, और ये एक तरह से आपका टेस्ट सीरीज़ होने वाला है, यानी आज की जो क्लास है वो एक तरह से आप इसे टेस्ट मान सकते हैं, क्योंकि आज से हम फिर से एक नए तरीके से, मतलब कि नए टाइप के नए लेवल के क्वेश्चंस जो है स्टार्ट करने वाले हैं। तो यहाँ पे आज आप एक टेस्ट दे दीजिए, जितना भी पिछला पढ़ा है उसका फटाफट से, उसके बाद हम जो है कल से उसको आगे अपग्रेडेड लेवल के क्वेश्चंस को कंटिन्यू करने वाले हैं। जो लोग इस चैनल पे न्यू हैं उनको मैं बता दूं कि सत्रह सौ से भी ज़्यादा लेक्चर्स अवेलेबल है यहाँ पे आपके शिक्षक भर्ती परीक्षाओं के लिए या टेट एग्जाम्स के लिए, तो आप उन क्लासेस को प्रेफर कर सकते हैं। सुबह दस बजे हमारी लैंग्वेज क्लास चलती है। चलिए स्टार्ट करेंगे सेशन आज का। तो यहाँ पे जो आज का पहला प्रश्न है वो है आपका कि इंसुलिन की रासायनिक प्रकृति क्या है? विटामिन, प्रोटीन, वसा या ऑक्सीजन। जैसा कि मैंने पहले ही बताया कि एक टेस्ट सीरीज़ है, यानी कि इसके पहले ये सारी चीज़ें, काफ़ी चीज़ें मैंने पढ़ा रखी हैं, अलग-अलग प्रैक्टिस सेट्स में से मैंने कुछ क्वेश्चंस पिक करके ये सीरीज़ बनाई है। तो यहाँ पे जो सही उत्तर हो जाएगा इसका वो हो जाता है, इसका जो नेचर होता है वो प्रोटीन का होता है। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे बिल्कुल सही उत्तर हो जाता है। इनमें से कौन प्राकृतिक पारितंत्र यानी नेचुरल जो कह सकते हैं इकोसिस्टम नहीं है? मरुस्थल, बगीचा, नदी या वन। तो जो प्राकृतिक ना हो, जो इंसानों ने बनाया हो, मैन मेड हो, वो है आपका ऑप्शन नंबर बी बगीचा। देखिए बगीचा क्या होता है कि हम लोग लगाते हैं, है ना, दो लोगों ने, चार लोगों ने, या अकेले ही मिलके चार दस पेड़ लगा दिए, सौ पेड़ लगा दिए, वो एक बगीचा बन गया, ठीक है, हमने बनाया है। लेकिन मरुस्थल इंसानों ने नहीं बनाया है, नदी नहीं बनाई है कि चलो कुछ लोग मिलके ऐसे गड्ढा खोद देंगे तो नदी बन जाएगी, ऐसा नहीं होता है। वन किसी पर्टिकुलर इंसान ने नहीं बनाया है, ये सब प्राकृतिक है, जबकि बगीचा जो है ये मानव निर्मित है, मैन मेड है। इनमें से कौन सा मानवीय पर्यावरण घटक नहीं है? स्थल, धर्म, समुदाय या समाज। जो मानवीय पर्यावरण, तो देखिए प्राकृतिक का बिल्कुल उल्टा हो जाएगा। प्राकृतिक का मतलब जो इंसानों ने नहीं बनाया है, जो कि है कुल मिला के, और मानवीय पर्यावरण घटक हो जाएगा जो इंसानों ने बनाया है, वो सारी चीज़ें। तो यहाँ पे जो सही उत्तर है वो आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाता है। स्थल जो है ये प्राकृतिक पर्यावरण घटक के अंतर्गत आता है। भाई कोई भी जगह है, आप कहीं भी रह रहे हैं, दिल्ली है, मुंबई है, कोई भी जगह है, नदी है, घाटी, जो भी जगह है, स्थान हो, ठीक है, वो प्राकृतिक है। हाँ, शहर बसाना, घर बनाना ये इंसानों के हाथ में है, लेकिन वो उस स्थान को नहीं बनाया, वो धरती के पर्टिकुलर एरिया को इंसान ने नहीं जागृत किया है, ठीक है। वहाँ पे धर्म, समुदाय, समाज, ये सारे मानवीय पर्यावरण घटक है। मानव इस इन्हीं में इन्वॉल्व रहता है अपने सामाजिक जीवन में। पृथ्वी की सबसे पतली परत कौन सी है? परपटी, या जिसको भूपर्पटी भी कहते हैं, इंग्लिश मीडियम वालों के लिए बता दूं, क्रस्ट लेयर, मैंटल, बाह्य क्रोड या फिर आंतरिक क्रोड।
और इसका जो सही आंसर होगा, सबसे पतली परत वही होती है जो सबसे ऊपर होती है, जिसपे हम आ, कह सकते हैं कि पेड़ लगाते हैं, चलते फिरते हैं, घर बनाते हैं। और सही उत्तर हो गया आपका ऑप्शन नंबर ए, भूपर्पटी यानी कि क्रस्ट लेयर, ये सबसे पतली लेयर होती है। अंगक पादप कोशिका में अनुपस्थित होता है क्या? तो यहाँ पे किस चीज़ की एब्सेंस होती है इंग्लिश मीडियम वालों के लिए? पादप कोशिका यानी कि प्लांट सेल में, क्योंकि वो जो लोग का मीडियम इंग्लिश रहा है science में, तो science के वर्ड्स थोड़े से डिफ़िकल्ट होते हैं हिंदी में। फटाफट से बताइए, रिक्तिकाएँ, तारकाएँ, सेल्यूलोस कोशिका भित्ति या लवक। और सही आंसर इसका हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, तारक काय। अगला प्रश्न देख लेते हैं, मनुष्य के शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है, यानी कि largest gland of human body? अधिवृक्क ग्रंथि, यकृत, लार ग्रंथि, पीयूष ग्रंथि। उत्तर सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यकृत हो जाता है, जिसे हम इंग्लिश में कहते हैं लिवर। उत्तर प्रदेश का राज्य पक्षी इनमें से कौन है? गौरैया, तोता, सारस, क्रेन या मोर? उत्तर प्रदेश आपके सिलेबस में है, उत्तर प्रदेश का पूरा जीके जो है वो आपको पढ़ना है अगर आप SUPERTET का एग्ज़ाम देंगे तो। और कभी भी कोई भी एग्ज़ाम देखिए आप देंगे, शिक्षक बनना है उत्तर प्रदेश में तो आपको आगे चल के एक SUPERTET क्लियर करना ही पड़ेगा, बिना उसके ज्वाइनिंग या कह सकते हैं जॉब नहीं मिलने वाली है। सही उत्तर होता है इस प्रश्न के लिए सारस, क्रेन, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाता है। पूर्वा किस अधिवास में शामिल है? रेखीय, नगरीय, अपखंडित, ग्रामीण। सारे ही प्रश्न मेरे ख्याल से कराए हुए प्रश्न ही हैं, अलग-अलग क्लासेस में मैंने इनमें से कुछ-कुछ क्वेश्चंस कराए हैं। सही उत्तर हो जाता है ग्रामीण में होता है। पुरवा जो होता है बेसिकली, जिसे हम कहते हैं हैमलेट, इंग्लिश में कहते हैं हम हैमलेट, तो ग्रामीण अधिवास में आता है, छोटा गांव भी आप इसे कह सकते हैं। कौन सा ज्वालामुखी पर्वत है? अपलेशियन, किलिमंजारो, अरावली या यूराल? और सही उत्तर हो जाएगा यहाँ पे आपका अपलेशियन जो है ये ज्वालामुखी पर्वत यानी कि वॉल्केनिक माउंटेन है। एलिफेंटा द्वीप कहाँ पे अवस्थित है? मुंबई के तट पे, गंगा डेल्टा में, कच्छ तट पे या फिर गोवा तट पे? तो ये है आपका मुंबई तट पे, ऑप्शन नंबर यहाँ पे सही होता है ए। मानसूनी वन पाए जाते हैं जहाँ पे, वहाँ पे वर्षा होती है लगभग कितने तक? तो आप हाईएस्ट वाला देख लीजिए, जैसे डेढ़ सौ सेमी तक, सौ तक, सत्तर से दो सौ सेमी तक या डेढ़ सौ से दो सौ सेमी तक, इस तरह से। सही आंसर इसका होगा आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाता है, क्योंकि यहाँ पे बारिश काफ़ी होती है। मिनिमम भी जब कभी कम से कम भी होगी तो भी इतनी तो होगी ही सत्तर में आके। भारत के सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की संख्या कितनी है? इकतीस, तीस, चौंतीस या तैंतीस?
अब यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि वर्तमान समय में जब कभी भी आप न्यायाधीशों की संख्या के बारे में पढ़ेंगे तो आपको कुछ इस तरह से लिखा हुआ मिलेगा, क्योंकि 33 होती है और एक जो है वर्तमान में एडिशनल में है, तो यहाँ पे आपका जो सही आंसर होना चाहिए अगर वर्तमान की बात करते हैं तो बेसिकली 34 हो सकता है, लेकिन ओवरऑल होती 33 ही है, तो ऑप्शन नंबर 4 सही हो सकता है। तो यहाँ पे मैंने ये चीज़ क्लियर कर दी है कि कुछ लोगों को लगेगा कि 34 होनी चाहिए, कुछ लोगों को लगेगा 33 होना चाहिए। तो ये बात सही है कि इस समय वर्तमान में जो न्यायाधीशों की संख्या है वो 33 प्लस 1, हर जगह आपको ऐसा ही लिखा मिलेगा, 33 प्लस 1, ठीक है। तो कितनी है? 34 है। अगला प्रश्न देखेंगे। लुक ईस्ट पॉलिसी का एक्ट ईस्ट पॉलिसी में परिवर्तन कब हुआ था? दिसंबर 2014 में, नवंबर 2015 में, दिसंबर 2015 में या फिर नवंबर 2014 में? चलिए देख लेंगे सही उत्तर क्या हो जाता है। बिल्कुल आपका तुक्का लगा दीजिए, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, दिसंबर 2014 में। राग भैरव जो होता है उसका गायन समय क्या होता है? हर राग का एक समय होता है कि इस समय पे ये राग गाना चाहिए। तो दोपहर है, सायंकाल है, रात्रि है या प्रातःकाल है। अब आप सोचेंगे कि इसमें ये कहाँ से आ गया, तो ध्यान दीजिए कि EVS में अब आपका GS S.St इंक्लूडेड है, S.St में आपका आर्ट फील्ड इंक्लूडेड है, इस वजह से आपकी ये सारी चीज़ें उसमें आ जाते हैं। जिन लोगों ने s.st से UPTET वगैरह दिया होगा उन्हें पता होगा कि गायन, नृत्य, वादन का जो है इससे प्रश्न, रंगोली, इन सबसे प्रश्न आ जाते हैं, पेंटिंग। चलिए देखेंगे सही उत्तर जो हो जाता है इसका सायंकाल हो जाता है, शाम का समय होता है। हीमोग्लोबिन में प्रोटीन नामक तत्व कौन सा है? प्रोटीन नामक होगा, चलिए ठीक है देख लेंगे। हीमोग्लोबिन, ग्लोबिन, लिप्रोप्रोटीन, हीम, फटाफट से बताइए। तो यहाँ पे जो सही आंसर हो जाएगा हीमोग्लोबिन में ग्लोबिन जो है वो प्रोटीन है, ऑप्शन नंबर 2 सही हो गया। वृद्धावस्था में कैल्शियम की कमी से कौन सा रोग हो जाता है? सिर्फ आपको उस रोग का नाम बताना है। अब यहाँ पे जितने भी रोग दिए हैं, 4 नाम दिए हैं, मेरे ख्याल से 2 आप बहुत अच्छे से पहचानते होंगे, बेसिक है 2, है ना, बहुत छोटी क्लास में पढ़ा दिया जाता है। अनीमिया एक आपका रक्ताल्पता जिसे कहते हैं, खून की कमी हो जाना शरीर में। रिकेट्स, ये भी आप जब विटामिन्स पढ़ते हैं तो वहीं पर आप पढ़ लेते हैं, यानी कि क्लास सेकंड थर्ड में ही पढ़ लेते हैं। बचते हैं 2 बीमारियों के नाम, इसी में से कोई एक गेस कर लीजिए। चलिए ठीक है, जितने भी लोगों ने ऑप्शन नंबर ए गेस किया है सही है बिल्कुल ठीक है। ऑस्टियोपोरोसिस नामक बीमारी वृद्धावस्था में अगर बॉडी में कैल्शियम की जो है कमी हो जाती है तो ये रोग होने की संभावना बढ़ जाती है। किसे भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव कहा जाता है? मगर, डॉल्फिन, गैंगेटिका, कछुआ या घड़ियाल?
सही आंसर हो जाएगा डॉल्फिन गैंगेटिका, इसका करेक्ट आंसर होता है। किस वर्ष वन संरक्षण अधिनियम पारित किया गया था? ये क्वेश्चन मैंने कराया है, स्पेशली जोर दे के कहा था, याद करना है आपको इसे। 1986, 1990, 1980 या फिर 1988। तो यहाँ पे जो सही आंसर हो जाएगा 1980 हो जाता है इस प्रश्न के लिए। अगला प्रश्न देखेंगे, ग्रीन हाउस गैस इनमें से कौन सी नहीं है? Carbon dioxide, ozone, methane, nitrogen. सही आंसर होगा यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर 4 नाइट्रोजन। ठीक है, ये ग्रीन हाउस गैस नहीं है, बाकी जो मीथेन है, ओजोन है, carbon dioxide, green house gases ये पर्यावरण में या इन्वायरमेंट में क्या क्या गर्मी उत्पन्न करती हैं, इनका जो पर्यावरण वातावरण का टेम्परेचर है, तापमान, वो उसे बढ़ाने में मदद करती हैं, जो कि सही नहीं है पर्यावरण के लिए। मृदा संरक्षण विधि इनमें से कौन सी नहीं है? कीटनाशक रसायन, मृदा अपरदन, जैविक खाद या फसल चक्र। तो कीटनाशक रसायन का उपयोग हमेशा ही कहीं ना कहीं नुकसानदायक होता है, ये सही आंसर इसका हो जाएगा और बाकी सारे नहीं। तो ये हमारा जो सेशन था, मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको पसंद आया होगा। अगर आपको पसंद आया है तो प्लीज़ आप लाइक करिए, शेयर करिए। अगर आप इस चैनल पे न्यू हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करके जाइएगा। और क्लासेस हमारी ये शाम को 5 बजे चलती है, सुबह 10 बजे आप लैंग्वेज क्लास चैनल पे देख सकते हैं। So I just hope you like the class. See you in next video, till then bye bye.